गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीकली वोकैबुलरी के रिवीजन की। आज है संडे और हर संडे की तरह हम इस संडे भी रिवाइज करेंगे प्रीवियस सिक्स डेज में जो भी हमने द हिंदी एडिटोरियल की वोकैब की है तो उसका हम रिवीजन करेंगे और फटाफट से मैं सिर्फ वर्ड्स ही डिस्कस करते हैं हम इस वीडियो में। तो चलिए फटाफट से शुरुआत करते हैं रिवीजन की। आप कोशिश कीजिएगा रिकॉल करने की वर्ड्स को। पहला हमारा वर्ड था कैमाफ्लॉज। कैमाफ्लॉज का मतलब होता है किसी से किसी तरह का कोई छल करना, छुपाना या छलावा करना किसी से किसी तरह का, उसे बोला गया है कैमाफ्लॉज। नेक्स्ट हमारा वर्ड है क्रेडल। क्रेडल का मतलब होता है किसी का पालन पोषण करना, मतलब ध्यान रखना किसी का बहुत ज़्यादा, या फिर क्रेडल का मतलब होता है जिसमें छोटे बच्चे को झुलाया जाता है, जो जिसे पालना बोला जाता है, उसे बोला गया है क्रेडल। नेक्स्ट हमारा वर्ड है ट्रैंक्विलिटी। ट्रैंक्विलिटी का मतलब होता है एकदम से बिल्कुल पीस, काम, बिल्कुल एकदम शांति होना कहीं पे, दैट इज कॉल्ड ट्रैंक्विलिटी। अगला हमारा शब्द है अनइक्विवोकली। अनइक्विवोकली का मतलब होता है एकदम से सुस्पष्ट ढंग से, साफ तौर पे अपने विचारों को जाहिर करना या ऐसी कोई चीज़ जो साफ तौर पे देखी जा सके, स्पष्टता हो जिसके बारे में, उसे बोला गया है अनइक्विवोकली। आर्मर का मतलब होता है सैनिक जो कवच ढाल बचने के लिए युद्ध में पहनते हैं, उस कवच या ढाल को बोला जाता है आर्मर। पेजोरेटिव का मतलब होता है किसी की निंदा करना, अपमान करना, किसी का बुरा भला कहना, किसी को क्रिटिसाइज करना, उसे बोला गया है पेजोरेटिव। रिटालिएटरी का मतलब होता है किसी से बदला लेना, किसी को मुंह तोड़ जवाब देना, प्रतिशोध लेना, उसे बोला गया है रिटालिएटरी। ट्रेड का वैसे तो मतलब होता है पैदल चलना या स्टेप हम रख रहे हैं, चल रहे हैं, वॉक कर रहे हैं, उसे बोला जाता है ट्रेड। एडिटोरियल में इस वर्ड का यूज हुआ था सावधानी बरतना, सतर्कता की सेंस में इस वर्ड का यूज हुआ था ट्रेड का। स्पेयरिंगली का मतलब होता है किफ़ायती ढंग से, मतलब चीज़ों को मैनेज करना, बड़े ही फूंक फूंक कर बोल सकते हैं हम कदम रखना, या फिर इकोनॉमिकली वे में चीज़ों को यूज़ करना किफ़ायती ढंग से, उसे बोला गया है स्पेयरिंगली। प्रोपेगेशन का मतलब होता है किसी भी चीज़ का हम प्रसार कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं, स्प्रेड करना किसी चीज़ को, उसे बोला गया है प्रोपेगेशन। चुत्स्पा का मतलब होता है जो दुस्साह कर, दुस्साहस करना किसी चीज़ के लिए या गुस्ताखी करना किसी तरह की, उसे बोला गया है चुत्स्पा। गैलेंटरी का मतलब होता है शौर्य, वीरता या साहस, विशेषकर युद्ध में दिखाया जाने वाला सैनिकों के द्वारा जो करेज वो दिखाते हैं, शौर्य, वीरता या साहस, उसे बोला जाता है गैलेंटरी। एंडोमेंट का मतलब होता है किसी संस्था को दिया जाने वाला किसी तरह का कोई दान, डोनेशन, कंट्रीब्यूशन या सब्सिडी, उसे बोला जाता है एंडोमेंट। कन्फर का मतलब होता है किसी भी महत्वपूर्ण डिसीजन लेने से पहले विचार विमर्श करना, उसे बोला जाता है कन्फर।
एप्यूलेट्स का मतलब होता है सैनिकों के या फिर पुलिस के जो कंधे पर, विशेषकर यहाँ सैनिकों की बात की गई है, यूनिफॉर्म पे जो उनके मिलिट्री यूनिफॉर्म पे जो कोई चिन्ह लगे होते हैं कंधे पर, तो उन चिन्हों को, उन मेडल्स को बोला जाता है एप्यूलेट्स। एप्यूलेट्स। इंट्रीकेसी का मतलब होता है चीज़ों में बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस होना, जटिलताएं होना, कॉम्प्लिसिटी, कॉम्प्लिकेशंस, उसे बोला जाता है इंट्रीकेसी। इनकारनेशन का मतलब होता है किसी चीज़ का एक हम विशिष्ट उदाहरण दे रहे हैं। हम बोलते हैं ना कई बार कि वो दया की मूर्ति है, वो सत्य की मूर्ति है, हम किसी का एक पर्टिकुलर क्वालिटी की वजह से उसका एग्जाम्पल दे रहे हैं, उसे बोला जाता है इनकारनेशन। अगला हमारा शब्द है अपार्थाइड। अपार्थाइड का मतलब होता है रंग भेद नीति, उसे बोला जाता है अपार्थाइड, रंग भेद नीति। गोले, गोरे और कालों की जो होती है, मतलब उन्हें डिफ्रेंशिएट करना पहले होता था डिस्क्रिमिनेशन, इसका तरह भेदभाव अब तो नहीं है, उसे बोला गया था अपार्थाइड। सर्कमस्पेक्ट का मतलब होता है सतर्क रहना, एकदम सावधान, चौकन्ना रहना, होशियार रहना, उसे बोला गया है सर्कमस्पेक्ट। एम्बिगुइटी का मतलब होता है चीज़ों के बारे में अस्पष्टता होना, संदिग्धता होना, कोई चीज़ जो संदेहास्पद हो उसे बोला जाता है एम्बिगुइटी। यूनैनिमिटी का मतलब होता है सर्वसम्मति, सर्वसम्मति होना या फिर एकमतता होना किसी बात के ऊपर से, कि मतलब सबका, सब राजी हैं, सभी, सभी एग्री हैं उस बात पर, कंप्लीट एग्रीमेंट है सभी का कि हाँ हम संतुष्ट हैं, हम, हमें, हम ये काम करेंगे, तो उसे बोला जाता है यूनिनिमिटी। यूनिनिमिटी, यूनिनिमिटी बोला जाएगा उसे। अगला हमारा शब्द है प्रोपेगेट। प्रोपेगेट का मतलब होता है ची-, चीज़ों का प्रसार करना, फैलाना, स्प्रेड करना, ब्रॉडकास्ट करना, डिसेमिनेट, उसे बोला गया है प्रोपेगेट। रिवर्बरेशन का मतलब होता है किसी चीज़ के विपरीत या गंभीर परिणाम होना, उसे बोला जाता है रिवर्बरेशन। गंभीर रूप से असर पड़ना किसी के ऊपर, रिपरकशंस, उसे बोला गया है रिवर्बरेशन। डेटॉन्ट का मतलब होता है दो देशों के बीच में संबंधों का सुधरना। पहले उनके बीच में संबंध अच्छे ना रहे हों, पर अब धीरे-धीरे संबंध सुधर रहे हों, उसे बोला जाता है डेटॉन्ट। हिपोक्रेटिकल का मतलब होता है धोखा देने वाला, पाखंडी या पाखंडपूर्ण काम करना, कपटी, कपटपूर्ण कार्य करना, उसे बोला गया है हिपोक्रेटिकल। रिकनेसेंस, रिकनेसेंस का मतलब होता है रिकनेसेंस, रिकनेसेंस का मतलब होता है सैन्य कारणों के कारण किसी जगह का सर्वेक्षण करना, सर्वे करना, इंस्पेक्शन करना, ड्यू टू मिलिट्री रीजंस, उसे बोला जाता है रिकनेसेंस। रिकनेसेंस। आर्सेनल का मतलब होता है जहाँ पे जो आर्मी है अपना अस्त्र शस्त्र रखती है, आयुधशाला या शस्त्रागार, उसे बोला जाता है आर्सेनल। प्रेडिकामेंट का मतलब होता है हम किसी ऐसी विपत्ति में, ऐसी मुश्किल में फंसे हैं जिससे निकलना, बाहर निकलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो, ऐसी सिचुएशन, ऐसी डिफिकल्टी, उसे बोला गया है प्रेडिकामेंट।
रेमिफिकेशंस का भी मतलब होता है हमारे द्वारा किए गए काम के या हमारे द्वारा लिए गए कोई डिसीजन के प्रतिकूल परिणाम आना, उल्टा मतलब जैसे हमने एक्सपेक्ट किया हो वैसे रिजल्ट ना आना, that is called ramifications. Diminution का मतलब होता है किसी भी चीज़ में घटाव होना, अवनति होना, कमी आना, उसे बोला गया है डिमिन्यूशन। कंसेंचुअल का मतलब होता है किसी बात के ऊपर की सहमति होना, अपनी रजामंदी जताना, सर्वसम्मति, सहमति, उसे बोला गया है कंसेंचुअल। ऑगमेंटेड का मतलब होता है किसी भी चीज़ को एनलार्ज करना, बढ़ाना, वृद्धि होना, बढ़ना, increase, enlargement, that is called augmented. Extravaganza का मतलब होता है बहुत शानदार भव्य कोई इवेंट, प्रभावशाली, शानदार मनोरंजन, उसे बोला गया है एक्स्ट्रावेगेंजा। वाइट एलिफेंट का मतलब होता है ऐसी चीज़ के लिए खर्च करना जिसका कोई फ़ायदा ही ना हो, बहुत खर्चीली वस्तु, बहुत ज़्यादा कॉस्टली कोई चीज़ परंतु वो कोई फ़ायदा ना पहुंचा रही हो, उसे बोला जाता है अ वाइट एलिफेंट। क्लॉगिंग का मतलब होता है पानी को रोकना, अवरोधक होना, हिंड्रेंस, ऑब्स्ट्रक्टिव, रुकावट या बाधक, बाधा पैदा करना, इम्पेंडिंग, ऑब्स्ट्रक्टिव, हिंडरिंग, उसे बोला गया है क्लॉगिंग। वेनल का मतलब होता है वो व्यक्ति जो कि घूसखोर हो, रिश्वत लेने वाला हो, बिकाऊ, भ्रष्टाचारी, उस व्यक्ति को बोला जाता है वेनल। लेबरिंथिन का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो, बहुत ज़्यादा पेचीदी हो, पेचीदा होना, कॉम्प्लिकेटेड, कॉम्प्लेक्स, उसे बोला जाता है लेबरिंथिन। लेबरिंथिन। एडेज का मतलब होता है किसी तरह की कोई कहावत, जैसे पुरानी लोकोक्तियाँ या मुहावरे होते हैं, कहावतें पुरानी, उन्हें बोला जाता है एडेज। लूप होल का मतलब होता है किसी भी तरह के कोई कानून या कोई कानून या नियम है तो उससे कुछ एक लूप, उसमें कुछ एक कमियां या खामियां रह जाना, लूप होल्स, जिससे कि बच, बचा जा सके, कल्प्रिट जिससे बच सके, उसे बोला जाता है लूप होल। सीड का मतलब होता है अपना पद या अपना अधिकार सौंप देना, आत्मसमर्पण करना, सौंपना, उसे बोला गया है सीड। इम्प्यूनिटी का मतलब होता है किसी को किसी तरह का दंड मिला है, कोई आ, मतलब सज़ा मिली है तो उस सज़ा में थोड़ी सी छूट मिल जाना, छुटकारा मिलना, दंड मुक्ति, एग्जम्पशन, फ्रीडम, उसे बोला गया है इम्प्यूनिटी। एग्नोस्टिक का मतलब होता है एकदम से ऐसा व्यक्ति जो कि संशय करे, बात बात पे संदेह करे, संशयवादी, या फिर एग्नोस्टिक उस व्यक्ति को भी बोला जाता है जो ईश्वर में विश्वास ना रखता हो, उन्हें उसे बोला जाता है एग्नोस्टिक। और हमारा लास्ट वर्ड है बेनेवोलेंट। बेनेवोलेंट का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो कि दूसरों के भले के बारे में सोचे, जो दयालु हो, परोपकारी हो, उदारवादी हो, उसे बोला गया है बेनेवोलेंट। तो ये लास्ट वर्ड था वीकली वोकैबुलरी के रिवीजन का। आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फटाफट से आपने वर्ड्स काफ़ी सारे वर्ड्स जो है वो रिवाइज़ किए होंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.